हेलो एवरीवन, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और जॉब नोटिफिकेशन लेकर आ गया हूं, जो कि आपके सरदार पटेल यूनिवर्सिटी, जो कि मंडी से यहां पर गेस्ट टीचर्स की आपके पास ही रहने वाली है और इसका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और वॉक इन इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन यहाँ पर होगा। और आप देख सकते हैं कि ये जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी है, एचपीयू के बाद हिमाचल हिमाचल प्रदेश की दूसरी बड़ी यूनिवर्सिटी है। अब आपको पता है कि एचपीयू के बोझ को कम करने के लिए ये सरदार पटेल यूनिवर्सिटी बनाई गई है, जिसके अंतर्गत आपके पांच डिस्ट्रिक्ट कवर होते हैं। तो इसमें जो है वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर ये वैकेंसीज निकली है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 6 जुलाई को ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि walk in interview for the guest faculty in various department of Sardar Patel University Mandi purely on temporary basis will held the office of pro vice chancellor Sardar Patel University Mandi. तो आप देख सकते हैं कि interested candidate having eligibility as per UGC regulation 2018 their subsequent amendments for the time to time may report for the walk-in interview along with the relevant original certificate and document. तो यानी कि जो ये गेस्ट गेस्ट फैकल्टी की जो वैकेंसीज निकली है, ये यूजीसी के नॉर्म के आधार पर ही आपको, यदि आप योग्यता रखते हो तभी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, लेकिन ये प्योरली जो है आपकी टीचिंग वैकेंसी रहने वाली है। तो आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में ये आपकी वैकेंसीज निकली है। तो आप देख सकते हैं कि फिजिक्स में आपके फिजिक्स की ये वैकेंसीज रहने वाली है और केमिस्ट्री के लिए जो है यहाँ पर वैकेंसीज रहने वाली है और मैथमेटिक्स के लिए भी यहाँ पर वैकेंसीज है और इंग्लिश के लिए योगा और ईवीएस, केमिस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, जिसके लिए आप देख सकते हैं कि डेट ऑफ इंटरव्यू यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। इन सभी यानी कि physics, chemistry, mathematics, English, yoga और ईवीएस के लिए 23 जुलाई को आपका इंटरव्यू होगा 11 बजे। और बाकी सब्जेक्ट के लिए आप देख सकते हैं कि केमिस्ट्री के लिए 23 जुलाई को ही 12 बजे इसका इंटरव्यू होगा और बॉटनी के लिए 24 जुलाई को 11 बजे होगा और जूलॉजी के लिए 24 जुलाई को 12 बजे ही इसका इंटरव्यू होगा। एनवायरमेंटल साइंस के लिए 1 बजे होगा और मैनेजमेंट, जिन्होंने मैनेजमेंट में मास्टर्स किया है या बीएड की है और साथ में उनके पास एमफिल भी है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो आप देख सकते हैं कि 25/7/2024 को 11 बजे इसका इंटरव्यू होगा और हिस्ट्री के लिए 25/7/2024 के लिए इंटरव्यू होगा 12 बजे और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के, के लिए 25 जुलाई को ही 1 बजे इसका इंटरव्यू होगा। तो ये गेस्ट फैकल्टी टीचर की वैकेंसीज हैं और इसमें आप देख सकते हैं कि टर्म एंड कंडीशन जो यहाँ पर कहा गया है कि आपके पास जो है यूजीसी के अनुसार मिनिमम जो है, अ, क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जो एक टीचर्स के लिए रहती है, जिसमें आपको पता है कि टीचर्स के लिए आपके पास मास्टर डिग्री प्लस आपके पास बीएड कंपलसरी होनी चाहिए और यदि आप कॉलेज कैडर में लगते हो तो आपके पास एमफिल या आपके पास नेट आपका सेट आपका क्लियर होना चाहिए। तो ये आपके पास क्वालिफिकेशन रह सकती है।
तो आप आप देख सकते हो को एप्लीकेंट को जो है अपने साथ जो है दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो और अपना बायोडाटा साथ लाना है। तो आप देख सकते हैं कि आपको जो है साढ़े नौ बजे यूनिवर्सिटी में पहुँच जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए या इंटरव्यू के लिए, जो भी यहाँ पर बताया गया है, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो इन्होंने कहा है कि the engagement of the guest faculty is purely on temporary basis पे ये रहने वाली है। यानी कि आप आ, आपको पता है कि आजकल हिमाचल में कोई भी वैकेंसीज नहीं आ रही है, तो जब तक आपकी कोई रेगुलर वैकेंसीज नहीं आती है तो तब तक आप जो है गेस्ट फैकल्टी के रूप में जॉब कर सकते हो। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है कि आपको सैलरी कितनी दी जाएगी, तो सैलरी आप दे सकते हैं कि जो आपका पर पीरियड के हिसाब से, यानी कि वन थाउजेंड आपको पर पीरियड यहाँ पर पे किया जाएगा और मैक्सिमम जो है पैंतीस हज़ार रुपये तक पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पर गेस्ट टीचर को दी जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये इन्होंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है। यहाँ आप देख सकते हैं कि नाइन्थ कॉलम इन्होंने कहा है कि the guest faculty engagement of the purely on lecture basis with an honorarium of one thousand per lecture up to the maximum rupees thirty five thousand per month. तो यानी कि एक हज़ार रुपये आपका पर लेक्चर रहेगा और उसके हिसाब से आप मैक्सिमम पैंतीस हज़ार रुपये तक आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं। और इसमें यहाँ पर यहाँ बताया गया है कि आप रेगुलर रेगुलराइजेशन के लिए कोई भी आप आपको कोई भी राइट नहीं है। तो ये एक टेम्परेरी बेसिस पर रहेगी, जब तक यहाँ पर रेगुलर टीचर नहीं आते हैं तब तक आप यहाँ पर जॉब कर सकते हो। तो ये आप अपने अनुसार यदि आपने एलिजिबिलिटी आप यहाँ के लिए रखते हो, यदि आपने बी एड या मास्टर्स या एम फिल या अदर आपने नेट सेट क्लियर किया हो तो आप डायरेक्टली जो है इंटरव्यू में भाग ले सकते हो। तो आपको पता है कि आजकल जॉब्स काफ़ी मुश्किल मिल रही है, जब तक आपकी रेगुलर भर्ती नहीं हो जाती तब तक आपके लिए एक अच्छी जॉब रहेगी। तो आप देख सकते हैं कि आपको किस प्रकार से इसका फॉर्म भरना है और इसके फॉर्म को मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर जो है आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप देख सकते हैं ये जो आपका application for the guest faculty teacher, तो आप देख सकते हैं कि आप जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो यहाँ आपका पोस्ट नाम लिखना है, एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लिख सकते हो और यहाँ पर आप पूरा बायोडाटा लिख करके अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो जिस दिन आपका इंटरव्यू है और सारी डिटेल आप फिल करके इसके साथ अपने रेलिवेंट डॉक्यूमेंट अटैच करके जिस दिन आपका इंटरव्यू है वहाँ पर ये डिपॉजिट करवाना है और उसी दिन आपको पता है या नेक्स्ट डे आपको इसका रिजल्ट पता लग जाएगा। तो ये आपके लिए जॉब नोटिफिकेशन थी। तो जो भी गेस्ट फैकल्टी टीचर के रूप में जॉब करना चाहता है उनके लिए एक अच्छा मौका है। ये सरदार पटेल जो यूनिवर्सिटी मंडी है उसके तहत ये भर्ती होने जा रही है। तो काफ़ी इसमें अच्छी सैलरी दी जाएगी आपको। जब तक आपकी कोई गवर्नमेंट जॉब के लिए आप का सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक के लिए आपके पास ये अच्छा मौका है। तो ये आज जॉब नोटिफिकेशन में लेकर आपके लिए आ गया था। तो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो एंड इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।